दूसरी चीज़ है, अब इनके प्रबंधन कैसे करें? तो अधिकांश जो फफूंदजनक बीमारी हैं, वो मृदा जनित बीमारी होते हैं तो इसके लिए हमें दो चीज़ों का खास ध्यान होना, करना पड़ता है। एक तो मृदा को जो है उपचारित करने की आवश्यकता पड़ती है, दूसरा पान के जो लत, जो बेल होते हैं, जो लगाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, उसके उपचार की आवश्यकता होती है। सबसे पहले जब हम पान को लगाते हैं तो आपके खेत में दो तरह की बीमारियाँ जो है, जैसे एक पदगलन की बीमारी है, दूसरी जो बीमारी आपकी है वो पत्ते की गलन की बीमारी है। ये दोनों बीमारियाँ जो है खास करके जो है आपको मानसून के आगमन के बाद शुरुआत होती है। तो पान के बेल की जो ये बीमारी है आपको जून से लेकर अक्टूबर तक ये बीमारी आती है। तो इसके लिए आवश्यकता होता है कि हम लगाने के पूर्व भूमि का उपचार कर ले। अगर जीवाणु जनित बीमारी, जिसको जीवाणु पत्र लांछन कहते हैं, वो जेंथोमोनास कैम्पेस्ट्रिस बैक्टीरिया के कारण होता है, तो उसके रोकथाम के लिए हमें स्ट्रेप्टोमाइसिन सल्फेट दशमलव पाँच प्रतिशत के घोल का इस्तेमाल करना चाहिए। एक बीमारी आपका जो एंथ्रेक्नोज लीफ स्पॉट आता है, जिसमें पत्ती का, पत्ती के मध्य सिरे में जो है आपको गोलाकार भूरे रंग का धब्बा आ जाता है, तो इसके उपचार के लिए आप जो है ये मुख्य रूप से जो है नवंबर के महीने में आती है, जब ठंड की शुरुआत होती है, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, ये तीनों महीने में इस बीमारी का प्रकोप बढ़ जाता है, जिससे पत्तियां जो है गिरने की समस्या होती है तथा पत्तियां जो है पे धब्बे हो जाते हैं, जिससे पत्तियों की गुणवत्ता जो है खराब हो जाती है। तो इसके लिए आप उस पर जो है कार्बेंडाजिम तथा मैनकोजेब ये दोनों के मिश्रित दवा का दो ग्राम प्रति लीटर के घोल का छिड़काव करेंगे तो ये बीमारी से जो पौधे को निजात मिलेगी।